कई लोगों को गिफ्ट मिलता है और कई लोग किसी से कुछ चीजें मांग लेते हैं। यदि आप भी ऐसा करते हैं तो भूल कर भी 7 चीजें कभी फ्री में ना लें, अन्यथा आपकी स्थिति कमजोर होने लगेगी और धीरे-धीरे आप कंगाल हो जाएंगे। फिर हमेशा आप लोगों से मांगते ही रहोगे। जानिए वे कौन सी वस्तुएं हैं जिन्हें कभी भी फ्री में नहीं लेना चाहिए, उसका दाम अवश्य चुका देना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Panditketotke में। दोस्तों, आपसे विनम्र निवेदन है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जरूर बताएं जानकारी आपको कैसी लगी। दोस्तों, पहला है नमक। नमक अपना ही खाना चाहिए, दूसरों का नहीं। घर में यदि अचानक से नमक खत्म हो गया हो तो तुरंत ही आपको नमक की जरूरत पड़ती है, तो आप पड़ोसी से फ्री में थोड़ा नमक मांग लेते हैं, तो भूल कर भी यह गलती मत करिएगा। नमक का संबंध शनि से है। यदि मुफ्त में नमक लिया है तो फिर आर्थिक तंगी शुरू हो जाएगी, सेहत पर भी इसका बुरा असर पड़ेगा, आप पर कर्ज भी बढ़ सकता है। दोस्तों, दूसरा है माचिस। माचिस अग्नि का प्रतीक है और अग्नि मंगल का प्रतीक है। यदि आप पड़ोसी से या किसी अन्य से माचिस मांगते हैं तो घर में अशांति फैलेगी, घर के सदस्यों के मन में भ्रम होगा, क्रोध और अविश्वास की भावना का जन्म भी होगा। इसलिए माचिस कभी फ्री में नहीं लेनी चाहिए। दोस्तों, तीसरा है सुई। सुई को कभी भी किसी से मुफ्त में नहीं लेना चाहिए। यह आपके वैवाहिक जीवन में क्लेश को जन्म दे सकता है, पति पत्नी के बीच रिश्तों को बिगाड़ सकता है, आपसी प्रेम संबंध में कमी आती है। इसलिए बेहतर है कि आप सुई किसी से मुफ्त में ना लें। दोस्तों, चौथा है लोहा। किसी से लोहा यानी लोहे की कोई वस्तु फ्री में ना लें। यह मुसीबतों को आमंत्रित कर सकता है, क्योंकि यह शनि देव से संबंधित वस्तु है। फ्री में लोहा लेने से घर में, परिवार में दरिद्रता और गरीबी का वास होने लगता है। पांचवा है काला तिल। भूल कर भी किसी से मुफ्त में काले तिल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यह भी शनि साथ में राहु और केतु से संबंधित है। ऐसे में काला तिल लेने से घर में मुसीबतों को दावत देने जैसा हो जाता है, इससे लेने के देने पड़ सकते हैं। दोस्तों, छठा है तेल। यह भी शनि का प्रतीक है। फ्री में तेल लेने से आप किसी बड़ी परेशानी में पड़ सकते हैं। फ्री में तेल लेने से आर्थिक नुकसान हो सकता है और इससे घर में नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इससे घर परिवार में दरिद्रता बनी रहती है। दोस्तों, सातवां है रूमाल।
भले ही थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन कभी भी किसी से रूमाल नहीं मांगना चाहिए, फ्री में रूमाल नहीं लेना चाहिए। ऐसा करने से संबंधित व्यक्ति से आपका झगड़ा हो सकता है, दोनों के संबंधों में दरार आ सकती है और आपसी प्रेम खत्म हो सकता है। दोस्तों, यह जानकारी थी 7 ऐसी चीजों की जिनको आप भूल कर भी किसी से फ्री में ना लें, अन्यथा आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। आपसे निवेदन करता हूं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करके कमेंट में हमें जरूर बताइए जानकारी आपको कैसी लगी। इसी के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री कृष्ण।